हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे थे इतिहास की। बिल्कुल आखिरी चरण पे हमारा इतिहास चल रहा है क्योंकि आजादी तो हमें मिल चुकी है, लेकिन हम जो बात कर रहे हैं वो प्रमुख प्रमुख तथ्यों की यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो पूरे ब्रिटिश काल में, ब्रिटिश काल मतलब जब अंग्रेजों ने भारत पर रूल किया, उस समय अंग्रेजों के द्वारा अलग-अलग समस्याओं के लिए अलग-अलग आयोग बनाए गए थे। तो कौन-कौन से वो आयोग थे, ब्रिटिश कालीन आयोग कब बनाए गए और किस चीज के लिए बनाए गए, ये सारी चीजों को हम यहाँ इस वीडियो में चर्चा करेंगे एज अ ब्रिटिश कालीन प्रमुख समितियां और आयोग के अंतर्गत। तो चलिए देख लेते हैं भाई, ये आगे देखें हम तो केवल एक टेबल हमने बना दी है जिससे आपको याद हो जाएगा। दो नंबर आपके पक्के, किसी भी क्वेश्चन, किसी भी एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन इस आयोग या समितियों को लेके आता है। तो भैया सबसे पुराना आयोग है इनाम आयोग। कौन सा? इनाम आयोग। याद रखिएगा ये इनाम आयोग का मतलब वो वाली इनाम नहीं है, देने वाला पुरस्कार वाला नहीं है। इनाम आयोग, इसके अध्यक्ष का नाम इनाम हुआ करता था, इसलिए इसको इनाम आयोग बोला था। और ये लाया गया था भैया जो भूस्वामियों की उपाधियां हुआ कर रही थी उनकी जांच करने। कब लाया गया था? अठारह सौ बावन में। याद रखिएगा, कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। दूसरा अकाल कमीशन। भारत में अंग्रेजों के काल में, भारत में अंग्रेजों के काल में समय समय पर बहुत ही भयानक अकाल पड़े। और अकाल इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अकाल मतलब सूखा पड़ जाना। भारत में उस समय तक कृषि प्रधान देश था, आज भी कृषि प्रधान देश है, तो भाई टैक्स लिया करते थे, लगान, चिगुना लगान लगेगा, है ना। तो लगान देने के लिए फसल हो, फसल होगी तब तो पैसा देंगे ना भाई, तो फसल ही नहीं होती थी, क्यों? अकाल पड़ जाता था। तो अकाल की जांच के लिए कि भाई देखें कितना सूखा पड़ा है, किन किन लोगों का टैक्स माफ करना है नहीं करना है, उसके लिए अकाल आयोग आया करता था। तो एक अकाल कमीशन बनाया था जिसे स्ट्रेची की अध्यक्षता में, इसलिए इसको स्ट्रेची आयोग भी कहते हैं। रिचर्ड स्ट्रेची इनका पूरा नाम था। अठारह सौ अस्सी का जो अकाल पड़ा था उस समय ये अकाल पीड़ितों की राहत के लिए बनाया गया क्या था, आयोग था। नेक्स्ट है हंटर कमीशन। भैया ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हंटर कमीशन अठारह सौ बयासी में बना था, विलियम हंटर इसके अध्यक्ष थे, क्योंकि भैया शिक्षा की प्रगति के लिए, शिक्षा, भारत में शिक्षा हम बताएं अगर तो अंग्रेजी शिक्षा का स्थापना जो करी जाती है मैकाले के द्वारा करा जाता है अठारह सौ पैंतीस के आसपास। फिर उसके बाद शिक्षा में चेंजेस के साथ साथ शिक्षा के उद्धार के लिए फिर अलग-अलग आयोग बने थे। हमने शिक्षा वाले विकास वाले वीडियो में इस पे बहुत अच्छे से डिस्कस किया था। सो ये हंटर कमीशन लाया गया था विलियम हंटर की अध्यक्षता में शिक्षा की प्रगति के लिए। कब लाया गया था? अठारह सौ बयासी में। इसके बाद हर्शेल समिति, क्या है भैया? हर्शेल समिति अठारह सौ तिरानवे में विलियम हर्शेल इसके अध्यक्ष हुआ करते थे, मुद्रा के बारे में सुझाव देने के लिए। किसके लिए? भारतीय मुद्रा, भारतीय मुद्रा नहीं, ठीक है, मुद्रा के बारे में। अकाल कमीशन फिर दूसरा आया था, इसको लयाल आयोग भी कहते हैं। लयाल का नाम सुना होगा ना, सो लयाल आयोग अठारह सौ संतानवे में, मतलब अस्सी के बाद सत्रह साल बाद अठारह सौ सत्तानवे में फिर से अकाल आयोग बना जेम्स लयाल की अध्यक्षता में। अठारह सौ अस्सी के दुर्भिक्ष आयोग की रिपोर्ट का अध्ययन करके सुझाव देने के लिए ये अकाल कमीशन लाया गया था। नेक्स्ट है अकाल कमीशन, मैकडोनाल्ड आयोग के नाम से जाना जाता है, तीन साल बाद उन्नीस सौ में, ठीक है भाई। सो एंथोनी मैकडोनाल्ड इनका नाम हुआ करता था, इनकी अध्यक्षता में ये दुर्भिक्ष पर जो स्ट्रेची आयोग बना था, यही वाला है ना, अठारह सौ अस्सी वाला, उसकी रिपोर्ट पर अपने सुझाव व्यक्त करने के लिए ये फिर से लाया गया कमीशन था। नेक्स्ट है सिंचाई कमीशन। सिंचाई कमीशन मॉनक्रीफ आयोग भी इसको कहा जाता है। सर वॉलविक स्कॉट मानकिंस इनको, इनकी अध्यक्षता में सिंचाई पर कितना खर्चा किया जाना चाहिए, क्योंकि अकाल पड़ते रहते हैं तो सिंचाई की समस्या हो जाती, पानी की समस्या हो जाती है, तो भारत में सिंचाई सुविधाओं को बढ़ाने के लिए ये आयोग लाया गया था। कब लाया गया था? उन्नीस सौ एक में। इसके बाद है यूनिवर्सिटी कमीशन। क्या नाम है? यूनिवर्सिटी कमीशन उन्नीस सौ दो में, जब तक भैया हमारे यहाँ पे जो बायसराय हो गए थे, कौन हो गया था, कौन हो गया था? अरे भैया बंगाल विभाजन किसने करवाया? करजन ने ना, करजन ही है भैया वो, उन्नीस सौ तक अठारह सौ निन्यानवे में ही आ गए थे। सो थॉमस रैली की अध्यक्षता में इन्होंने यूनिवर्सिटी कमीशन लाया था और उसके बाद फिर यूनिवर्सिटी बनवाई थी विश्वविद्यालयों के लिए, अध्ययन करने और सुधारों के लिए ये आयोग लाया गया था। फिर भारत में तीन विश्वविद्यालय खोले गए थे, है ना। हाँ, सिविल सेवा पर रॉयल कमीशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछ लिया जाता है, याद रखिएगा, सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा जाता है। सिविल सेवा पर रॉयल कमीशन इसको कहा जाता है। उन्नीस सौ बारह में Lord Islington, Lord Islington commission भी इसको कहा जाता है, रॉयल कमीशन के नाम पर मशहूर है। भारतीयों को पच्चीस प्रतिशत उच्च पद देने के लिए ये कमीशन बनाया गया था कि दिए जाने चाहिए कि नहीं दिए जाने चाहिए। अभी तक सारे अंग्रेज ही क्या कर रहे थे, उच्च पदों पर रहा कर रहे थे। नेक्स्ट है मैकलगून समिति। क्या नाम है? मैकलगून समिति या आयोग है ये, उन्नीस सौ चौदह पंद्रह में आया था। मैकलगून इसके अध्यक्ष हुआ करते थे। क्यों आया था? सहकारी वित्त, जो सहकारी वित्त है उस पर सलाह देने के लिए ये आयोग बनाया गया था। नेक्स्ट है कलकत्ता यूनिवर्सिटी कमीशन, सैंडलर आयोग के नाम से भी ये मशहूर है। उन्नीस सौ सत्रह की बात है भैया, माइकल सैंडलर इसके अध्यक्ष हुआ करते थे। और आप जैसे ही नाम समझ पा रहे हैं, यूनिवर्सिटी के लिए यानी विश्वविद्यालय की जो स्थितियां हैं उन स्थितियों के अध्ययन के लिए ये कमीशन सैंडलर आयोग अगेन लाया गया था। फिर भैया भारतीय सैन्य समिति उन्नीस सौ तेईस में, भारतीय सैन्य समिति लॉर्ड इचकैप की अध्यक्षता में यह आयोग बनाया गया था केंद्रीय शिक्षा समिति पर चर्चा करने के लिए। किसके लिए? केंद्रीय शिक्षा समिति पर चर्चा करने के लिए। फिर भैया रॉयल कमीशन अगेन आया उन्नीस सौ चौबीस में, और ये रॉयल कमीशन लॉर्ड ली, इसको ली आयोग भी कहा जाता है, सिविल सेवाओं के लिए। भैया बहुत इंपॉर्टेंट है, सीधा सीधा क्वेश्चन आता है क्योंकि भैया हम प्रतियोगी परीक्षाएं दे रहे हैं ना, हमें कोई ना कोई अधिकारी बनना है। सो रॉयल कमीशन उन्नीस सौ चौबीस का ली की अध्यक्षता में बनाया गया था, लॉर्ड ली की अध्यक्षता में, इसलिए ली कमीशन भी कहा जाता है। और सिविल सेवाओं के लिए, इसी के बाद तो भारत में सिविल सेवाओं के नाम से आयोग खुला है ना। फिर बटलर समिति उन्नीस सौ सत्ताईस का है, बहुत इंपॉर्टेंट है, हरकोट बटलर ये था, और इसने ब्रिटिश परम सत्ता और विदेशी राज्य जो है इनसे अच्छे संबंध स्थापित करने के उद्देश्य से इसको लाया गया था, गठित किया गया था। ये याद रखिएगा, इसका भरपूर विरोध किया गया था। किसके द्वारा? स्वराज पार्टी के द्वारा, है ना। चलो, लिन लिथगो कमीशन, क्या नाम है? लिन लिथलोगो, लिथगो कमीशन। ये लॉर्ड लिन लिथगो भाई वायसराय रहते हैं, है ना। सो लिन लिथगो की अध्यक्षता में ये कृषि के क्षेत्र में जो समस्याएं हैं उनका अध्ययन करने के लिए बनाया गया ये एक आयोग हुआ करता था। व्हीटले कमीशन, क्या भैया? व्हीटले कमीशन उन्नीस सौ उनतीस का है ये। जे एच व्हीटले की अध्यक्षता में इस कमीशन को श्रमिक जो मजदूर है उन मजदूरों की, श्रमिकों की स्थिति का अध्ययन करने के लिए और उसकी रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए यह व्हीटले कमीशन बनाया गया था। सप्रू कमीशन, तेज प्रताप सप्रू साहब उन्नीस सौ चौंतीस में ये सप्रू, सप्रू समिति बनाई गई थी। तेज बहादुर सप्रू जो है इन ये अध्यक्ष हुआ करते थे उसके। संयुक्त राज्य, संयुक्त राज्य मतलब उत्तर प्रदेश आज का, संयुक्त राज्य में बेरोजगारी के क्या-क्या कारण हैं उनके अध्ययन के लिए ये सप्रू समिति लाई गई थी। फिर अकाल की जांच करने के लिए अकाल जांच कमेटी, जिसे बुडहेड, बुडहेड आयोग भी कहा जाता है, उन्नीस सौ तैंतालीस चवालीस में ये आया था। किसके लिए? अकाल की जांच करने के लिए। तो बंगाल में दुर्भिक्ष के कारण क्या-क्या है, क्यों ये इतने दुर्भिक्ष वहां पड़ रहे हैं, उसकी जांच करने के लिए, है ना, ये लाया गया कमीशन हुआ कर रहा था। चलिए इसी के साथ सारे के सारे प्रमुख प्रमुख जो आयोग हैं या ये समितियां बनाई गई थी अंग्रेजों के जमाने में, है ना, अंग्रेजों के शासनकाल में, उनको हमने पूरा देख लिया। और यही क्वेश्चंस यहां से बनते हैं आयोग या समिति वाले, जो अंग्रेजों के समय के ब्रिटिश कालीन सारे आयोग हमने देख लिया। नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही और जो प्रमुख तथ्य हैं उस पर हम डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।
ठीक है सर।
स्टॉप हो गई रिकॉर्डिंग? हाँ।